Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो में, और साथ ही साथ उन सभी युवाओं का स्वागत करता हूं जो अपने जीवन में कुछ अलग करना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ हटके करना चाहते हैं और पूरे देश में अपना नाम रोशन करना चाहते हैं। एक business आइडिया को business प्लान और एक business प्लान को रियल business बनाने के लिए हमें फंडिंग की जरूरत होती है। और पिछली ट्रेनिंग वीडियो में मैंने बताया था कि startup में फंडिंग किस किस तरह से ली जा सकती है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो को देखने से पहले जरूर उस वीडियो को देखें जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आज हम बात करेंगे एक Venture Capitalist या angel investor किस तरह से एक startup कंपनी की वैल्यूएशन कैलकुलेट करता है ताकि वो उस प्रतिशत के रूप में शेयर होल्डिंग ले सके या उस कंपनी में निवेश करके अपने पैसे को मल्टीप्लाई कर सके। फ्रेंड्स, startup के वैल्यूएशन को करने के लिए और कंपनी में कितना fund इन्वेस्ट करना है इस बात को कैलकुलेट करने के लिए दो अलग-अलग मेथड होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्कोर कार्ड मेथड के बारे में। एक Investor जब किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होता है तो वो उस कंपनी का स्कोर कार्ड कैलकुलेट करता है और स्कोर कार्ड को कैलकुलेट करने के लिए वो Investor सेम business से रिलेटेड कितने startup स्टार्ट हुए, कितने startup ने अपने business को डेवलप किया, उन सभी की स्ट्रेटेजी को स्टडी करता है। लाइक सेम startup कितने महीने पहले शुरू हुआ और सेम startup जो आप शुरू करने जा रहे हैं वो startup कितनी पूंजी से स्टार्ट हुआ और आपकी कंपनी किस पूंजी से स्टार्ट हुई। ठीक इसी तरह से वो Investor सारे कंपैरिजंस करता है, like level of investment of your and rest startup, level of turnover of yours and rest startup, level of achievement of yours and next startup. Score card method, किसी भी startup कंपनी की वैल्यूएशन को निकालने के लिए एक Investor स्कोर कार्ड मेथड का इस्तेमाल करता है, जिसके लिए वो अलग-अलग स्टार्टअप्स को देखता है जो ठीक उसी business में है और ठीक उसी समय में स्टार्ट हुए जब आपने अपना startup किया था। वो चेक करते हैं कि उस startup का लेवल ऑफ investment क्या है, उसके कंपैरेटिवली आपका लेवल ऑफ investment क्या है। जैसे level of competition, trademark, patent, copyright, business strategy, profitability, growth possibility, administrative support, management support, education and capability of the startup. And the second method is VC method. और एक वीसी किसी भी कंपनी में निवेश करते समय सबसे पहले वह ये देखता है कि उस कंपनी की प्रेजेंट सेल क्या है, मतलब प्रेजेंट टर्नओवर क्या है। उस टर्नओवर के बिहाफ पर वो कंपनी की एक ग्रोथ पॉसिबिलिटी को चेक करके ये कैलकुलेट करता है कि आने वाले 10 साल में यदि इस साल इस कंपनी की इतनी टर्नओवर है और ये रेशो इसी तरीके से बढ़ता जाता है तो आने वाले 10 साल में इस कंपनी का टर्नओवर क्या होगा और उस टर्नओवर पर उस समय प्रॉफिट की पॉसिबिलिटी क्या होगी, उस परसेंटेज के अकॉर्डिंग एक Venture Capitalist कंपनी में पैसा निवेश करता है। आइए वीसी मेथड को एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। यदि आपकी कंपनी की प्रेजेंट टर्नओवर वन करोड़ रुपए है और आपकी कंपनी हर बार 100% एक्सपेंशन के मोड से बढ़ रही है, तो इसका मतलब अगले साल आपके टर्नओवर दो करोड़ होगी और तीसरे साल आपके टर्नओवर चार करोड़ होगी और चौथे साल आपकी टर्नओवर आठ करोड़ होगी और पांचवें साल आपकी टर्नओवर लगभग सोलह करोड़ रुपए होगी। लेकिन आफ्टर फाइव ईयर आपकी कंपनी की टर्नओवर सिक्सटीन करोड़ रुपए हो जाएगी, पर आपकी एवरेज जो टर्नओवर आएगी वो क्या होगी, that is sixteen crore divide by five equal to three point two crore rupees. मतलब पांच साल की जो ग्रोथ पॉसिबिलिटी है उसमें आपकी कंपनी की वैल्यू तीन करोड़ बीस लाख रुपए है। इसके अनुसार आप एक Venture Capitalist को जितनी शेयर होल्डिंग देंगे उसी के रेशो में आपको फंडिंग रिसीव होगी। इसका मतलब यदि आप अपनी कंपनी का ten percent share venture capitalist को देते हैं तो वो आपकी कंपनी में लगभग बत्तीस लाख रुपए इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होगा। फ्रेंड्स, startup फंडिंग की ये वीडियो आपको केवल तभी समझ में आएगी जब startup फंडिंग की फर्स्ट वीडियो आप देख लेंगे, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि startup में फंडिंग लेते समय हमें कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। फ्रेंड्स, मेरा उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल businessman तैयार कर सकूं, ताकि आने वाले समय में भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बन के पूरे विश्व में अपना परचम लहरा सके। इसके लिए मैं एक मिशन चला रहा हूं, भारत बनेगा विश्वगुरु मिशन दो हज़ार इक्कीस। यदि आप इस मिशन में शामिल होना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पे मिशन और आपका नाम व्हाट्सएप करें। अगर आप startup, फंडिंग या business से रिलेटेड कोई भी सवाल का जवाब चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आपका एक एक कमेंट मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल है और मैं अगली वीडियोस में उनका जवाब जरूर दूंगा। अगर आप लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पर मेरी टीम को कांटेक्ट करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।